अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अब इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी न्यूज़। अगर आप अरब से इंडिया आते हैं तो आप लोग जो फ़्लाइट का टिकट लेते हैं उसके लिए स्पेशल आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ आई है कि अगर आपके पास सामान ज़्यादा है, 20, 30, 40 किलो के हिसाब का टिकट सिस्टम बनाया गया है। और अजान, सऊदी अरब के अजान पर एक न्यूज़ आई है, वो भी मैं आपको अपडेट दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, अगर पुराने हैं तो बढ़िया सा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जावेद वर्ल्ड पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और प्लीज़ फॉलो कीजिएगा। मैंने नया चैनल बनाया है, खासकर इंडिया की न्यूज़ कवर अप करूँगा मैं आप लोगों को, तो लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो न्यूज़ जानने से पहले मैं आपका 30 सेकंड लूँगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। आप सब हमारे चाहने वाले हैं माशाअल्लाह, आप लोगों का दिल से शुक्रिया, जितने भी लोग वीडियो देखते हैं बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ लोग फेमस होने के लिए, सब्सक्राइबर व्यूज़ पाने के लिए मेरा नाम, मेरा फ़ोटो, गलत इन्फॉर्मेशन, ठीक है, गलत गलत वीडियो बनाकर आप लोगों को शेयर कर रहे हैं, तो उनसे दूर रहिएगा, क्योंकि उनकी बात आप सुन रहे हैं, मेरी बात आपने नहीं सुनी अभी तक, और ना मैं इस पर कोई बात करूंगा, क्योंकि मेरी कोई गलती नहीं है। जो भी गलती थी वो मैंने अपने यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी टैब में डाल दिया है। अगर आप लोग मेरे चाहने वाले हैं, दूसरे की वीडियो देख करके आप अगर मेरे को हेट कर रहे हैं तो मेरी भी बात सुनने के लिए कम से कम एक मिनट रखिए, ताकि मैं भी आप लोगों को सफाई दे सकूं। एक मिनट का टाइम निकाल के पढ़ सकते हैं, क्योंकि मुझे किसी का नाम नहीं लेना। जहाँ पर नाम लेना था मैंने ले लिया, क्योंकि मुझे किसी को फेमस नहीं करना, क्योंकि हम यहाँ पर न्यूज़ बताते हैं, ना कि लड़ाई झगड़ा करने आते हैं। तो न्यूज़ बताएंगे आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आइए न्यूज़ जानते हैं। सऊदी गवर्नमेंट ने एक नया अनाउंसमेंट किया है, खासकर आज़ान को लेकर के। तो अल्लाह अकबर, मैं इस पर न्यूज़ बना रहा हूँ, न्यूज़ देने का मन नहीं है लेकिन न्यूज़ देना पड़ेगा। आज से कुछ कोरोना के बाद से फिर बहुत सारे नियम सऊदी में बदलते रहते हैं, आप सबको पता है। जो अपडेट रहती है मैं वही बताता हूँ, ना कि मैं कुछ इसमें अपना मिक्सर करता हूँ। हालांकि मैं थोड़ी बात ज़्यादा करता हूँ, उसके लिए माफ़ी मांगूंगा। तो यहाँ पर अपडेट ये है कि सऊदी गवर्नमेंट ने अपडेट दिया है कि Saudi Arabia limited external loud speaker in mosque, मतलब सऊदी गवर्नमेंट का जो अनाउंसमेंट ये है कि मस्जिद के जो लाउड स्पीकर का जो आवाज़ है इतना ही रखें जिससे किसी को और तकलीफ़ ना हो। और सऊदी अरब में जो अज़ान होता है उसका जो लाउड स्पीकर का जो आवाज़ है उसको थोड़ा कम ही रखा जाए, तेज़ ना रखा जाए। मतलब समझ रहे हैं, अज़ान की आवाज़ हर किसी को प्यारी लगती है। सऊदी में यार अज़ान की आवाज़ प्यारी ना लगे तो दुनिया के किस जगह पे आवाज़ अज़ान की आवाज़ प्यारी लगेगी, मुझे कमेंट करके बताइए। लाउड स्पीकर का आवाज़ जो उसको थोड़ा सा कम रखा जाए, लिमिटेड रखा जाए। अब इस पर अपने इंडिया की गोदी मीडिया न्यूज़ बनाएगी तो वायरल वगैरह वगैरह, फिर हमारे इंडिया के लोग आवाज़ उठाएंगे इनके गोदी मीडिया वाले वीडियो पे, लेकिन यहाँ के जो गवर्नमेंट पे आवाज़ नहीं उठाएंगे, क्योंकि इनको इवेंट जो कराना है, मैं आपको यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ, देख रहे हैं ये कल लायन मेसी, रोनाल्डो <clears throat> और हमारे अमिताभ बच्चन भी हैं, देख सकते हैं यहाँ पे माशाल्लाह। इनका मैच था फुटबॉल मैच, जिसमें लायन मेसी जीते और रोनाल्डो को मैन ऑफ द मैच मिला। तो अच्छी बात है, इवेंट कराने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अजान की आवाज़ से दिक्कत हो रही है, क्या कहते हैं, ये सऊदी गवर्नमेंट का रूल्स रेगुलेशन तो बताना ही पड़ेगा। अगली अपडेट जो मैंने आपको फ़्लाइट के बारे में कहा, यहाँ पर मैं आपको शेयर करूँगा। अगर आप अरब से आते हैं, एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ़्लाइट लेते हैं, नोटिस कीजिएगा यहाँ पर मैं इनका सर्कुलर जो इन्होंने शेयर किया है। आ, आप अगर लगेज लेकर के आते हैं अरब के किसी भी जगह से, ये इनका कहना है कि Middle East to India, Singapore to India और इंडिया। अगर आप मिडिल ईस्ट मतलब Saudi, Dubai, Qatar, Oman, Bahrain, किसी भी अरब कंट्री से इंडिया आते हैं तो आपके पास ऑप्शन दिया गया है फ़्लाइट टिकट का। 20 किलो वाला लगेज का टिकट लेना है या 30 किलो वाला लगेज का टिकट लेना है या 40 किलो वाला लगेज का टिकट लेना है। मतलब जितना किलो का आपको डिमांड है कम से कम 40, 30, 20 कर दिया गया है। इसके हिसाब से आपका टिकट का फेयर लगाया जाएगा। आपको 7 किलो का हैंडबैग मिलेगा extra, plus single laptop bag लेकर के आ सकते हैं। कहीं से भी आप आ रहे हैं किसी भी फ्लाइट से, खासकर जो एयर इंडिया की एक्सप्रेस की फ़्लाइट है, अगर आप एक लैपटॉप ही लेकर के आ सकते हैं लैपटॉप बैग में, मतलब 7 किलो हैंडबैग, एक लैपटॉप बैग और 20, 30, 40 किलो, मतलब बैग कितना किलो का है आपका उसके हिसाब से आप टिकट लेंगे, उसके हिसाब से आपका प्राइस बनेगा इंडिया की फ़्लाइट का। मतलब एयर इंडिया एक्सप्रेस का ही ओनली टिकट आप लेंगे तो ही फ़ायदा होगा, इनका कहने का ये है। तो इससे आपको अच्छा है, बहुत सारे लोग 20 किलो थोड़ा ही सामान होता है तो अपना टिकट का दाम 100-200 रियाल कम हो जाएगा, और अच्छी बात है कि नहीं। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूंगा जो कि जुमा था आज, माशाअल्लाह आप देख सकते हैं बहुत अच्छी वीडियो है, प्यारी वीडियो है, देख सकते हैं आपके सामने में बहुत खूबसूरत जुमा का नमाज किस तरीके से, कमेंट कीजिए और देख सकते हैं। मैं इनकी आवाज़ यहाँ पे नहीं बता सकता वरना मेरे को कॉपीराइट आ जाएगा। अगली न्यूज़ जो कि खमीस मुशैत से आई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं खमीस मुशैत में एक स्कूल बस का एक्सीडेंट हो गया जिसमें एक बच्चे की मौत हो गई और 20 लोग घायल हो गए यहाँ पर। और असीर क्षेत्र के कमिश्नरी ने बताया कि खमीस मुशैत में ये घटना हुआ है, इसके लिए बहुत दुख हुआ है क्योंकि देखो सऊदी में सऊदी लोग बच्चों के लिए ही बड़े मरते हैं, क्योंकि बच्चे बड़े प्यारे होते हैं सऊदी लोगों को, खासकर अपने बच्चे। क्योंकि आप देखो एक्सीडेंट हो गया, कौन चला रहा था नहीं चला रहा था, खासकर से स्कूल का बस है तो ये कोई सऊदी ही चला रहा होगा। वैसे आपको मैंने कल न्यूज़ दी थी बहुत सारे सेक्टर में सऊदी जैसन हो रहा है, लग गया है अजनबी को बहुत बड़ा झटका, कल की न्यूज़ आपने देखी होगी, बट बताना मजबूरी होता है, क्या करें। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा, जद्दा में घर की दीवार गिर गई, एक गाड़ी में बैठे हुए शख्स थे वो बच गए, खैर मर गए बच गए। यहाँ पे ये बता रहे हैं, देख रहे हैं गाड़ी लगा हुआ है यहाँ पे, इन घर की दीवार गिर गई और ये गाड़ी के अंदर ही दब गए। जद्दा की बात है जिसमें देख सकते हैं एक घर की बाहरी दीवार गिरने से कार में बैठा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया और सिविल डिफेंस की टीम आए, ट्वीट करके मालूम पड़ा तो इनको बचा लिया गया है, अस्पताल में भर्ती हैं।
सऊदी में बारिश बहुत ज़बरदस्त हो रहा है, अभी फ़िलहाल दो तीन दिन से नहीं हो रहा है, हालात ठीक ठाक है। आपकी तरफ बारिश हो रही है क्या? अगली न्यूज़ जो कि जो कभी नहीं हुआ वो अब हो गया है। सऊदी अरब में घास उग गया लगभग रेगिस्तान में, कहीं कहीं पे कहीं कहीं पे उन्होंने लोग तो लोग जो है फ़िल्टर लगा लगा करके वीडियो वायरल कर रहे हैं, फ़िल्टर ग्रीन वाला फ़िल्टर लगा लगा के वायरल कर रहे हैं। इतना ग्रीन नहीं है। मेरा दोस्त अभी जद्दा में है, उससे मेरी बात हुई तो जावेद भाई हालांकि ग्रीनी ग्रीनी हुआ है लेकिन इतना ग्रीनी नहीं है, बट चलो सऊदी अरब के बहुत सारे रेगिस्तान वाले जो एरिया थे वहाँ पर नदियों में तब्दील हो गया। आप देख सकते हैं बीबीसी न्यूज़ ने भी इसको इस न्यूज़ को कवर किया है। तो देख सकते हैं किस तरीके से जो कभी नहीं हुआ वो वो हो गया। सऊदी अरब का रेगिस्तान में बाढ़ आ गया, क्या बात है। सुनने वाले लोग सुनते ही रह जाते हैं लेकिन मानते नहीं हैं, लेकिन जब वो न्यूज़ देखते हैं तो पता चलता है कि जी भाई बिल्कुल सच बोला जा रहा है कि सऊदी अरब में बहुत सारे ऐसे ऐसे बड़े बड़े रेगिस्तान हैं जहाँ पर कभी पानी की किल्लत थी तो आज वहाँ पे नदी बन चुका है। देख सकते हैं किस तरीके से सोशल मीडिया पर ये सब तस्वीरें वायरल है। और सऊदी अरब में देख सकते हैं बहुत सारे लोग बातचीत नहीं करते हैं कि कभी रेगिस्तान में भी पानी जम सकता है क्या। इसी तरीके से एक शख्स का कहना है चार साल से इंतज़ार कर रहे थे इस पल का कि कभी ऐसा आएगा जो रेगिस्तान में भी पानी और झील बन जाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ कहा जा रहा है कासिम क्षेत्र में बारिश के बाद यहाँ के रेगिस्तान सहार अफारीन झीलों में बदल गया था और कुछ फिर लगातार सूखे ने इसे हरियाली से वंचित कर दिया। तो बहुत सारे एरिया में पानी पानी से क्या है, बहुत फ़ायदा है सऊदी अरब को, बहुत फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह। और ग्रीनी ग्रीन वाली वीडियो पे भरोसा मत कीजिए, मैंने भी शेयर की थी तो वो वीडियोस भी फ़िल्टर वाली थी, मेरे को बाद में पता लगा, उसके लिए माफ़ी मांगना चाहूँगा, ठीक है। बाकी ये थी कुछ न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ। नहीं नहीं अभी ख़त्म नहीं हुई न्यूज़, अभी मैं आपको यहाँ पर शेयर करूँगा रियाल रेट। आज है बीस जनवरी, आज का रियाल रेट आपके सामने। आप इंडिया पैसा भेजेंगे तो इक्कीस रुपये पंद्रह पैसे का रेट है। एस टी बैंक अल जजीरा से एस टी सी से भेजेंगे तो इक्कीस रुपये बीस पैसे का रेट है। मतलब अपना करेंसी मजबूत हो रहा है मेरे भाई, इसके लिए यहाँ पर करेंसी घट रहा है तो अच्छी बात है, बुरा नहीं माना कीजिए। अगर करेंसी, कुछ लोग बुरा मान जाते हैं, बुरा मानने की बात नहीं है। अगर यहाँ पे करेंसी घट रहा है मतलब हमारा इंडिया का करेंसी मजबूत हो रहा है, तो इससे हमें फ़ायदा है, हमारा देश का इकोनॉमी अच्छा होता है, ठीक है। यदि कुछ न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ, वीडियो शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब, दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। और झूठी खबरें वीडियो मेरे नाम से कोई बना रहे हैं तो आप लोग खुद उनको कमेंट में बता सकते हैं। हम बहुत शुक्रिया, आप सब भरोसा करके रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, अपने बलबूते पे यहाँ तक पहुँचा हूँ, सिवाय आप लोगों के। आप लोगों ने मेरी मदद की है यहाँ तक पहुँचने में। चार लाख सब्सक्राइबर पहुँचने वाले हैं। आपको पता है जब जो जब कोई ऊपर होता है तो उसको गिराने वाले पीछे से बहुत सारे होते हैं, तो ऐसे ही मेरे साथ हो रहा है। मैं अल्लाह ताला पे भरोसा रखता हूँ, अगर मैंने कुछ गलती की है तो मैं अल्लाह ताला के सामने माफ़ी मांगूंगा। पब्लिकली अगर मैं कुछ करता हूँ तो उसके लिए भी मैंने शेयर कर दिया है, ठीक है। ज़्यादा डिटेल पे बात नहीं करेंगे क्योंकि मुझे किसी को हाईलाइट नहीं करना। अल्लाह हाफिज़, बहुत शुक्रिया।